गुद मॉर्निंग अश्टुयेंटस आफ लास सेवेन आफ इम वोइंग टीच यू साइन्स फिजेक्स चैप्टर नम्बर सेक्स आफ डाइप्टर नम्बर सेक्स अफिजेक्स जिसमें conduction हम लोग पिछले दिन पर चुके थे और conductors and bad conductors क्या होते हैं और इसके examples हम लोग देख चुके थे conductors means that substance which allows heat to flow through it जैसे metals इतने भी metals होते हैं वो good conductors होते हैं जबकि bad conductor that substance which does not allow heat to flow through it जैसे wood plastic यह सब bad conductors के गिंती में आते इसको insulator भी कहते यह पिछले दिन हम लोग पर चुके थे और इसी properties के कारण conductor का और bad conductor का यूज होता है तो हम लोग को आज पढ़ना है use of good and bad conductors good conductors का हम कहां यूज करते हैं और bad conductors का कहां यूज करते हैं यह दोनों ही हमारे लिए useful हैं चाहे good conductors हो या bad conductors हो कहीं कहीं पे good conductors हमारे लिए useful होता है और कहीं कहीं पे bad conductors useful होता है तो देखें यह किस तरह से हमारे यूज में आता है आप लोग अपने बुक के पेज नंबर 60 में देखें यूजेज ओफ गुड ऑन बाइड कंड़क्टर्स वाइट व्यूज गुड चाते हैं कि हीट ट्रांसफर्ड हो हीट कंड़क्ट हो वहां हम लोग का यूज करते हैं जैसे कुक्यं अव्य धन्सिल्स अर मेड उफ मेंटल्स सच अज ब्रास और मुनियम हमारे घरों में कीचेण में हम लोग जो बरतन यूज़ करते हैं वह गुड कंडुक्टर का मेतल का बना हुता है कियों बना होता है चुक्यी वह हीटको ।ंडुक्ण करता है और heat को conduct करने की कारण heat उस बरतन के अंदर जो cooking materials है वो cooked हो पाता है तो यहाँ पे हम लोग good conductor का इस्तेमाल करते हैं दाव, silver and copper are the best conductor of heat, cooking utensils are not made of these metals as they are expensive गोल्ड and silver या copper यह भी good conductor है लेकिन इसका बरतन हम लोग use नहीं करते हैं चुकि यह महंगा है और नहीं तो हम लोग generally metal का जैसे aluminium है, brass है, जो कि यह लवाय है उसका हम इस्तेमाल करते हैं यह सब good conductors होते हैं दूसरा देखे, we use bad conductors of heat, wherever we do not want heat to be transferred जहां हम लोग को जवरत है कि heat transfer नहीं हो, वहां हम लोग bad conductor का इस्तेमाल करते हैं जाम चाहते हैं कि heat ना लूज हो ना गेन हो, वहां हम लोग bad conductors का इस्तेमाल करते हैं, जैसे दस handles of cooking utensils are made of bad conductors of heat, such as wood और plastic, जैसे जितने भी बरतन है कीचन में हमारे उसका जो handle होता है, वो या तो लकड़ी का बना होता है, या प्लास्टिक का बना होता है, ताकि हम लोग जब हाथ से टच करें, पकड़ें, तो हम लोग का हाथ जलने से बच सकें, यदि good conductor होगा और हम लोग हाथ से पकड़ेंगे, तो हाथ जल जाएगा, तो handle में जो है, bad conductor का इस्तेमाल होता है, इसी प्रकार से और भी बहुत सारे usage हैं, जो books में आपके दिये हुए हैं, page number 60 में आप पर करके देख लेंगे, गुड कंड़क्टर और बैड कंड़क्टर दोनों ही हमारे लिए useful हैं, अब ये दूसरा मेथड है, convection, conduction के बाद convection, convection एक मेथड है, जिससे भी heat flow करता है, और इसी के बज़ा से sea bridge and land bridge काउज होता है, और convection भी हमारे लिए काफी useful है, आप देखें, अपने book के page number 61 में, activity 7 में, यहां देखिए एक बीकर में पानी है और उसको गर्म किया जा रहा है, आप भी अपने घरों में पानी गर्म होते देखे होंगे, तो बरतन में देखते हैं पानी को खौलते हुए, और उसमें हम यह साफ देखते हैं, कि अंदर से बीच में से पानी जो है उपर से नीचे से उपर की ओर आ रहा है, और किनारे से फिर वो नीचे की ओर लोट जा रहा है, यहां आप असपस्ट देख सकते हैं, बीच से पानी गर्म होकर के उपर की उठता है और फिर ये किनारे की ओर दोनों किनारी धर और इधर चारों किनारों की ओर मुर जाता है और मुर करके नीचे चला आता है तो यह जो तरीका है यह कनवेक्शन कहलाता है नीचे का पानी गर्म होकर के उपर आता है फिर उपर का ठंधा पानी ज यहां हीट है एक फ्लो नहीं करता है बलकि मॉल्समूब करता है कंड़क्शन हमने देखा था कि सॉलिड के पाइटिकल स्मूब भी करते कंड़क्शन से जनरली सॉलिड जो है गर्म हुआ करता है और कनभेक्शन से liquid और gas गर्म हुआ करता है conduction में material का जो particle है वो move नहीं करते बलकि heat flow करता है और यहाँ heat flow नहीं करता है बलकि जो material है उसके particles move करते है particles जो है molecules जो है source of heat के पास जाता है गर्म होता है और वहाँ से उठकर करके ऊपर चला जाता है और दूसरे molecule जो है ठंडा molecule वो वहाँ जाता है वो भी गर्म हो करके ऊपर चला आता है और यह process चलता रहता है तो इसमें हम देखते हैं कि movement of particles हुआ करता है convection में और इसी के सहारे पानी गर्म होता है या हमारे atmosphere में हवा जो गर्म होती है वो भी convection method से ही गर्म हुआ करता है sun light से भाले धर्ती गर्म होती है surface गर्म होता है earth surface और जो हवा earth surface के contact में आता है वो गर्म होकर करके ऊपर उठ जाती है और ऊपर की ठंडी हवा फिर नीचे आती है और वो भी earth के contact में surface के contact में आने पर गर्म होती है इस तरह से convection method से atmosphere गर्म होता है, हवा गर्म होती है देखें, convection का definition है Convection is the process of transfer of heat in which the heated molecules of liquid or gas themselves move to carry heat from the hot to the cold region तो यह definition हो गया convection का यह convection liquid में होता है और gas में होता है देखें, page number 62 में, page number 62 में देखें Sea and land bridge In coastal areas, the bridge generally flows from the sea towards the land during the day दीन के समय में, समुद्र से जमीन की ओर हवा बहती है और रात में जमीन से from the line towards the sea रात में जमीन से समुद्र की ओर हवा बहती है तो इस तरह से यह दो तरह का bridge हुआ, sea bridge and land bridge तो दीन में समुद्र से जमीन की ओर इसको sea bridge कहते हैं और रात में जमीन से समुद्र की ओर इसको हम land bridge कहते हैं यह दोनों ही bridge convection current का ही परिणाम है देखें, page figure number 6.8 में, page number 62 में है sea bridge समुद्र से जमीन की ओर हवा जा रही है और यह रात्री में देखिए जमीन से समुद्र की ओर हवा जा रही है, यह land bridge हो गया होता क्या है, कि दीन में जो है जमीन ज्यादा गर्म हो जाता है और समुद्र कम गर्म होता है जिससे कि समुद्र पे pressure जो है high होता है और जमीन पे गर्म होकर के हवा उपर उठ जाती है जिससे यहाँ pressure लो हो जाता है और समुद्र से जमीन की ओर हवा बहने लगती है और sea bridge का उज हो जाता है जबकि रात्री में उल्टा होता है समुद्र का पानी गर्म रह जाता है और जमीन जो है जल्दी ठंडा हो जाता है तो समुद्र तल से हवा गर्म होकर उपर उठ जाती है pressure लो हो जाता है और जमीन पर से हवा समुद्र की ओर बहने सरू हो जाती इसको land bridge कहते है convection का क्या application है क्या यूज है हमारे daily life में तो हम लोग के घरों में ventilators generally सबसे उपर में रहा करता है room में इसकी बज़य क्या है कि हवा जो है हमारे room में गर्म होकर करकर के ऊपर उठती है और ventilator से हवा जो है बाहर चली जाती है गर्म हवा और खिर्की से ठंडी हवा फ्रेश हवा बाहर से अंदर आती है तो ये convection current का हमारे daily life में यूज है और दूसरा हम लोग जब भी heater का इस्तिमाल करते हैं तो heater जो है हम लोग जमीन पे नीचे रखा करते हैं क्यों? क्योंकि उससे जो है हवा गर्म हो करके उपर उठता है और पूरा रूम जो है गर्म हो जाता है heater को कभी भी उचा में नहीं रखते क्योंकि यदि उचा में रखेंगे तो वहाँ से उपर का गर्म होगा नीचे ठंडा ही रह जाएगा जबकि AC जो है हम उपर लगाते हैं ठंडी हवा नीचे आती है तो उपर में लगाने से पूरा रूम जो है नीचे ठंडा हो जाता है यदि हम AC नीचे की उड़ लगा दें नीचे में लगा दें तो वहाँ से नीचे ठंडा होगा उसके उपर गर्म रहेगा तो ये AC और heater लगाने में भी करते हैं हम आप लोग होंबरख करेंगे पहला और I.R क्याइंट और से मेड़व मेड़ बना होता है सेकेंड हैंडल प्याइंडल का योड़ और प्लास्टिक क्यों बारतन का है जो एंडल होता है में डिज यह नई sophisticated सी ब्रीज और लैंड ब्रीज का अंतर बताईए यह सारे कोश्चन्स आप लोग करेंगे होंबर के रूप में इस ओके थैंक यू